ICC T twenty विश्व कप के फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हरा दिया। जहां पूरी दुनिया ये उम्मीद कर रही थी कि भारत, Pakistan या England की टीम विश्व कप जीतेगी, सभी को चौंकाकर ऑस्ट्रेलिया ने बाजी मारी। ऑस्ट्रेलिया की World Cup जीत का सबसे बड़ा कारण उनके कुछ तगड़े मैच विनर्स रहे। अब ऐसे ही एक मैच विनर पर IPL 2022 के mega auction में टीमें करोड़ों रुपए लुटाने के लिए एकदम तैयार रहेंगी। IPL 2022 के mega auction में सबसे महंगी बोली ऑस्ट्रेलिया के घातक all-rounder Mitchell Marsh के ऊपर लग सकती है। जी हां, ये ऑलराउंडर ऑस्ट्रेलिया की World Cup जीत में सबसे बड़ा मैच विनर साबित हुआ। ऐसे में सभी टीमें इस खिलाड़ी पर बड़ा खर्चा करने के लिए एकदम तैयार होंगी। टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में भी मार्श ने 50 गेंदों में नाबाद 77 रन बनाकर अपनी टीम को जीत दिलाई। इस पारी में उन्होंने आठ चौके और चार लंबे छक्के लगाए। इस पारी में एक बात तो साफ नजर आ रही थी कि ये खिलाड़ी बड़े मैच का प्लेयर है। अगर मार्श की हालिया फॉर्म की बात की जाए तो इस वक्त अपने कैरियर की सबसे बेहतरीन और खतरनाक फॉर्म में है। ये ऑलराउंडर बल्ले से तो धमाल मचा ही रहा है, इसके अलावा गेंद से भी अपनी टीम को कुछ जरूरी विकेट दिलवा रहा है। टी ट्वेंटी विश्व कप की बात करें तो Mitchell Marsh ने कुल पांच पारियों में एक सौ पचासी रन बनाए, जिसमें उन्होंने दो अर्धशतक लगाए। इसके अलावा जब टी ट्वेंटी विश्व कप से पहले ऑस्ट्रेलिया बेहद खराब फॉर्म से गुजर रहा था, उस वक्त भी मार्श का बल्ला खूब रन उगल रहा था। वेस्टइंडीज दौरे पर ऑस्ट्रेलियाई टीम चार एक से हार कर आई, लेकिन वहां भी मार्श ने तीन हाफ सेंचुरी लगाई। ऐसा ही कुछ बांग्लादेश दौरे पर भी देखने को मिला। IPL के mega auction में हमेशा से ही सभी टीमों का फोकस ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों के ऊपर होता है। इसका कारण ये है कि ये खिलाड़ी बड़े मैचों के प्लेयर होते हैं। अगले साल होने वाला mega auction में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल सकता है। Mitchell Marsh पर सभी टीमें करोड़ों रुपए उड़ाने के लिए तैयार होंगी, क्योंकि ये खिलाड़ी अपने दम पर मैच को पलटने का दम रखता है। वहीं ये खिलाड़ी ऑक्शन में सबसे महंगा भी बिक सकता है।